Hello friends, welcome to crazy Gktrick. आज हम डिस्कस करने वाले हैं कजाकिस्तान क्राइसिस और इसका क्या जियोपॉलिटिकल इम्पैक्ट रहने वाला है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, रिसेंटली कजाकिस्तान में फ्यूल प्राइसेस इंक्रीज होने की वजह से वहाँ पर प्रोटेस्ट होना चालू हुए और ये प्रोटेस्ट वायलेंट टर्न हो गए। इन प्रोटेस्ट को रोकने के लिए वहाँ के प्रेसिडेंट कासिम जोरमट टोकायेव ने रशिया की मदद ली और रशिया ने अपनी फोर्सेस कजाकिस्तान में भेज दी और रशिया के इन्वॉल्वमेंट को देखकर यूएस ने कुछ कंसर्न्स जताए हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कजाकिस्तान के बारे में जानेंगे, वहाँ के फॉर्मर प्रेसिडेंट नूर सुल्तान नज़रबायेव के बारे में जानेंगे, वहाँ पर करंट क्राइसिस क्यों इतनी बढ़ गई इसके बारे में जानेंगे और लास्टली हम देखेंगे क्या जियोपॉलिटिकल सिनेरियो है इस क्राइसिस का। आइए सबसे पहले हम देखते हैं कजाकिस्तान के बारे में। कजाकिस्तान सेंट्रल एशिया की सबसे बड़ी कंट्री है और सबसे रिसोर्सफुल कंट्री है। ये नाइन्थ लार्जेस्ट कंट्री है पूरे वर्ल्ड में। कजाकिस्तान की जीडीपी 180 बिलियन डॉलर की है, जो कि सबसे लार्जेस्ट इकोनॉमी है सेंट्रल एशिया की। अगर हम कजाकिस्तान की रिसोर्सेज की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा यूरेनियम कजाकिस्तान प्रोड्यूस करता है। ये वर्ल्ड का नाइन्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है ऑयल का और टेंथ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कोल का। और कजाकिस्तान में यूएस के बाद सबसे ज़्यादा बिटकॉइन भी माइन किए जाते हैं। ये तो बात हुई कजाकिस्तान की इकोनॉमी की। अगर हम कजाकिस्तान के एथनिक कंपोजिशन की बात करें तो यहाँ पर 67% पॉपुलेशन कजाक ग्रुप को बिलोंग करती है और लगभग 20% पॉपुलेशन रशियन ओरिजिन की है। और साथ में हम देखते हैं यहाँ पर उज़्बेक, यूक्रेनियन, युगुर, जर्मन और टाटर ओरिजिन के लोग भी रहते हैं। और अगर हम बात करें कजाकिस्तान के रिलीजियस कंपोजिशन की तो लगभग 70% लोग यहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी के हैं और 26% लोग यहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी के हैं। ये तो बात हुई कजाकिस्तान की। नेक्स्ट हम देखते हैं इंडिया और कजाकिस्तान के बारे में कुछ ब्रीफ पॉइंट्स। कजाकिस्तान इंडिया का largest trade and investment partner है सेंट्रल एशिया का। इंडिया और कजाकिस्तान के टाइज आज से ही नहीं, हिस्टोरिकल टाइज रहे हैं। बुद्धिज्म इंडिया से सेंट्रल एशिया में गया और सूफिज्म के आइडिया सेंट्रल एशिया में इंडिया तक आए। और अगर हम मॉडर्न टाइम्स की बात करें तो 2009 में कजाकिस्तान और इंडिया के बीच declaration on strategic partnership sign हुआ। यहाँ पर हमारे prime minister Modi seventeenth Shanghai cooperation organisation की मीटिंग में गए थे, जहाँ इंडिया फुल टाइम मेंबर बना था इस ऑर्गेनाइजेशन का। इंडिया और कजाकिस्तान के बीच मिलिट्री एक्सरसाइज भी होती हैं, जिसका नाम है कजाक हिंद, और 2021 में इस एक्सरसाइज का पांचवा एडिशन परफॉर्म हुआ था।
इंडिया और कजाकिस्तान शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अलावा भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप के पार्ट है, जिसका नाम है the international north south transport corridor. ये एक 7200 किलोमीटर लॉन्ग कॉरिडोर है, जिसका पर्पस है मुंबई पोर्ट को कनेक्ट करना है सेंट पीटर्सबर्ग से रशिया में। ये transit route Iran, Afghanistan, Armenia, Russia, Belarus, Bulgaria, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Oman, Syria, Tajikistan, Turkey और यूक्रेन को कनेक्ट करेगा। इस मैप में हम देख सकते हैं, अगर हम स्टैंडर्ड रूट और नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर के रूट को कंपेयर करें तो north south transport corridor distance भी कम करेगा और इंडिया का जो कनेक्टिविटी इशू है सेंट्रल एशियन कंट्रीज से उसको भी रिजॉल्व कर देगा। इसलिए ये प्रोजेक्ट इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए अब हम बात करते हैं कजाकिस्तान के फॉर्मर प्रेसिडेंट नूर सुल्तान नजरबायेव के बारे में। नजरबायेव मेंबर थे कॉम्सोमोल के, जो कि एक लेनिनिस्ट यंग कम्युनिस्ट लीग थी और 1990 में वो सुप्रीम सोवियत ऑफ कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट इलेक्ट होते हैं। और जब 1991 में कजाकिस्तान फुली इंडिपेंडेंट हो जाता है सोवियत यूनियन से, और यहाँ पर नजरबायेव दूसरी इंडिपेंडेंट हुई कंट्रीज़ के साथ मिलकर कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स बनाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं लगातार नजरबायेव कजाकिस्तान पर अपनी पकड़ जो है स्ट्रॉन्ग करते जाते हैं और वहाँ पर वो सुप्रीम पॉलिटिकल लीडर के रूप में उभर कर सामने आते हैं। वो 1995 में रेफरेंडम कंडक्ट कराते हैं, जहाँ पर उनका प्रेसिडेंट का टर्म एक्सटेंड हो जाता है 2000 तक, और उसके बाद वो प्रेसिडेंट इलेक्ट होते हैं 1999 एंड 2005। उसके बाद हम देखते हैं 2007 में नजरबायेव एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लेके आते हैं, जिसके बाद नजरबायेव के ऊपर जो दो टर्म की लिमिट होती है प्रेसिडेंसी की वो हट जाती है, उससे वो एग्जेम्पशन प्राप्त कर लेते हैं। 2010 में नजरबायेव को Kazakh parliament leader of the nation घोषित कर देती है और वो 2011 और 2015 में फिर से इलेक्ट होते हैं प्रेसिडेंट। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बात नोट करने वाली है कि जब से कजाकिस्तान इंडिपेंडेंट हुआ है तब से ही नजरबायेव वहाँ के प्रेसिडेंट रहे हैं और उन्होंने रिज़ाइन करा है मार्च 19, 2019 में। और रिज़ाइन करने के बाद भी उनके पास लीडरशिप रहती है रूलिंग पार्टी की और सिक्योरिटी काउंसिल की। फ्रेंड्स, नजरबायेव कजाकिस्तान में अपना होल्ड बनाने में कामयाब इसलिए रहे क्योंकि उन्होंने कोई भी अपोजिशन खड़ा नहीं होने दिया और जितनी भी पॉलिटिकल पावर्स थी उनको धीरे धीरे अपने हाथ में ले लिया। ये कहा जाता है कि पावर करप्ट करती है और एब्सोल्यूट पावर एब्सोल्युटली करप्ट करती है। ये चीज़ हम कजाकिस्तान में होते हुए देखते हैं कि नजरबायेव की फैमिलीज, उनके क्लोज रिलेटिव्स और friends majority of the resources और प्रॉपर्टी होल्ड करते हैं कजाकिस्तान में। कजाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इनकम इनइक्वालिटी है और यहाँ पर कुछ सिलेक्ट ग्रुप ऑफ फैमिलीज he majority of the resources को होल्ड करती हैं, वेल्थ को ओन करती हैं कजाकिस्तान की। रिजाइन करने के बाद नजरबायेव अपना सक्सेसर चुनते हैं जिनका नाम है कसीम जोबाट टोकाएव। ये सब प्रेसिडेंट हैं कजाकिस्तान के। आइए अब हम जानते हैं कजाकिस्तान में ऐसा क्या हुआ जिस वजह से इतनी बड़ी क्राइसिस इरप्ट होती है वहाँ पर।
फ्रेंड्स, जैसा कि हमने देखा, नज़रबायेव ने पूरी पॉलिटिकल पावर अपने हाथ में ले ली थी, इसलिए वहाँ के जो लोग हैं वो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स की डिमांड बहुत लंबे समय से कर रहे हैं और उनको वो रिफॉर्म्स नहीं मिले। और नेक्स्ट हमने ये भी देखा, इकोनॉमिक हार्डशिप लोग बहुत ज़्यादा फेस कर रहे हैं। वहाँ पर मिनिमम वेज पर मंथ देखा जाए तो सिर्फ हंड्रेड डॉलर्स है और जितनी रिसोर्सफुल कंट्री है कजाकिस्तान, उस हिसाब से देखा जाए तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है इस वक्त इनकम को लेके और वेल्थ को लेकर। इसलिए हम देखते हैं कजाकिस्तान में ऐसा नहीं है कि प्रोटेस्ट एकदम से इरप्ट हो गए, वो एक सीरीज ऑफ इवेंट्स लगातार चल रहे थे और लोगों के बीच लगातार गुस्सा धीरे धीरे बिल्डअप हो रहा था, जो सीधे आके कल्मिनेट होता है प्रेजेंट क्राइसिस में। हम देखते हैं 2011 में भी यहाँ पर प्रोटेस्ट हुए थे because of wages and working condition की वजह से। 2014 में यहाँ पर प्रोटेस्ट हुए थे जब करेंसी को डिवैल्यू करा गया था। 2016 में यहाँ प्रोटेस्ट हुए थे लैंड रिफॉर्म्स की वजह से और 2019 में यहाँ पर प्रोटेस्ट हुए थे क्योंकि यहाँ पर एलिगेशंस लगाए गए थे कि इलेक्शंस रिगिंग हुई है, यानी कि इलेक्शंस को मैनिपुलेट करा गया है। और प्रेजेंट क्राइसिस इरप्ट हुई है फ्यूल प्राइसेस की इंक्रीज होने की वजह से। मगर यहाँ पर सिर्फ फ्यूल प्राइसेस एक रीजन नहीं है, कजाकिस्तान में बहुत ज़्यादा करप्शन है, वहाँ पर इनकम इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा है, इकोनॉमिक हार्डशिप लोग बहुत ज़्यादा फेस कर रहे हैं और कोविड पेंडेमिक ने इन सब चीज़ों को और एम्पलीफाई कर दिया है। इसलिए यहाँ पर हम देखते हैं बहुत ज़्यादा मैसिव प्रोटेस्ट हो रहे हैं कजाकिस्तान में और यहाँ के लोग पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स चाहते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं यहाँ के प्रेसिडेंट टोकाएव ये बोलते हैं कि कजाकिस्तान में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो इंटरनल क्राइसिस की वजह से नहीं है, बल्कि कुछ बाहर के लोग और बाहर के एलिमेंट्स इन्वॉल्व हैं। और उन्होंने बात करी है यहाँ पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के इन्वॉल्वमेंट की और इसलिए उन्होंने यहाँ पर एक्सटर्नल हेल्प मांगी रशिया से ताकि वो इस क्राइसिस को रोक सके। रशिया ने यहाँ पर कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की ट्रूप्स को मोबिलाइज किया। Friends, collective security treaty organisation NATO की तरह ही एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है। इस ऑर्गेनाइजेशन में छह कंट्रीज हैं, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और ताजिकिस्तान। तो जैसे ही यहाँ पर रशिया अपनी ट्रूप्स भेजता है कजाकिस्तान में, USA ने यहाँ पर अपने कंसर्न्स दिखाए और यहाँ पर यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट्स ने ये बोला है कि रशिया पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता और जब आप रशिया को अपने घर के अंदर बुला लेते हैं तो डिफिकल्ट हो जाता है उनको घर से बाहर निकालना। बेसिकली वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि जिस तरीके से रशिया ने क्रीमिया को अनेक्स करा था, उस तरीके से कहीं वो कजाकिस्तान में भी अपना होल्ड ना बना ले। और दूसरी तरफ इसके रिप्लाई में रशिया के फॉरेन मिनिस्टर बोलते हैं कि जब अमेरिका आपके घर में घुसता है तो डिफिकल्ट हो जाता है जिंदा रहना और रॉबरी और रेप से बचना। बेसिकली यहाँ पर रशियन प्रेसिडेंट इशारा कर रहे हैं अफगानिस्तान क्राइसिस की तरफ, इराक की तरफ। फ्रेंड्स, ये दिखाता है वॉर ऑफ वर्ड्स स्टार्ट हो गया है बिटवीन रशिया एंड USA. और दूसरी तरफ यहाँ पर चाइना के प्रेसिडेंट जिनपिंग ने प्रेसिडेंट तोकाएव की तारीफ भी की है। तो फ्रेंड्स, ये दिखाता है कि बेसिकली यहाँ पर जो अथॉरिटेरियन रिजीम्स हैं, जैसे कि रशिया में हम देखते हैं पुतिन लगातार 20 साल से राज कर रहे हैं और रिसेंटली उन्होंने अपना टेन्योर 2036 तक के लिए बढ़ा लिया है। दूसरी तरफ प्रेसिडेंट जिनपिंग, जिन्होंने चाइना में अपनी प्रेसिडेंसी को लाइफ टाइम कर लिया है। सिमिलरली हमने कजाकिस्तान में भी अथॉरिटेरियन रिजीम देखी नजरबायेव की, जो फॉलो कर रहे हैं यहाँ पर टोकायेव। तो बेसिकली हम यहाँ पर देख सकते हैं एक ग्रुप बन रहा है अथॉरिटेरियन रिजीम्स का और दूसरा ग्रुप यहाँ पर USA लेड करना चाहता है डेमोक्रेटिक रिजीम्स का। इसलिए रिसेंटली यहाँ पर जो बाइडन ने दिसंबर में डेमोक्रेसी समिट भी इन्वाइट की थी। तो फ्रेंड्स हम देख सकते हैं किस तरीके से वर्ल्ड कंट्रीज पोलराइज हो रही हैं दो ग्रुप्स में, जो कि याद दिलाता है हमको कोल्ड वॉर क्राइसिस की। तो फ्रेंड्स कजाकिस्तान क्राइसिस पर ये जियो पॉलिटिकल सिनारियो हमको देखने को मिलता है और रिसेंटली यहाँ पर USA और रशिया के बीच में समिट्स भी होने वाली हैं, जहाँ पर वो डिस्कस करेंगे इन डिटेल यूक्रेन क्राइसिस को, कजाकिस्तान क्राइसिस को और भी कुछ मुद्दों पर बात करेंगे। उस मीटिंग पर भी हम नज़र रखेंगे। फ्रेंड्स आई होप आपको इस वीडियो में कजाकिस्तान के बारे में, वहाँ पर चल रही क्राइसिस के बारे में, वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में और इस क्राइसिस का क्या जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है ये समझ में आया होगा। और अगर आप ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसे ही किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care.